दोस्तो वीडियो की नीची जी लाल कलर का बटनों से दबा के चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए बेल एकन दबा के ओल पे क्लिक कर दियेगा ताकि नए वीडियो आप तक पहुचती रहें दोस्तो रियल्मी ने 8 सीरीज में काफी सारे स्मार्टफोन्स लांच कर दिये अंडिया के अंदर पहले रियल्मी 8 लांच हुआ था फिर रियल्मी 8 5G फिर रियल्मी 8i और 8s 5G तो इस वीडियो में इन चारों में कमपेरिजन करके आपको बताऊंगा कौन सा रियल्मी 8 आपके लिए जादा बढ़िये रहेगा सिंपल 8 या फिर 8i 8s 5G या फिर 5G तो वीडियो का आप एंड तक देखते रहिएगा बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा बात कर लेते हैं दोस्तो सबसे पहले रियल्मी 8 के बारे में ये सबसे पहले लॉंच हुआ था इसकी कीमत थी 214,000 लेकिन रियल्मी के सारे मॉबाइल्स की कीमत काफी जादा बढ़ गई अब आपको 16,000 का मिलता है 2000 महेंगा 16,000 में इसके अंदर आपको दी गई है 4GB RAM, 120GB की इंटरनल स्टोरेज तो स्टोरेज इसके अंदर आपको अच्छी दी गई है डिस्प्ले इसके अंदर आपको काफी बढ़िया मिल जाती है AMOLED डिस्प्ले दी गई है तो डिस्प्ले के कलर्स, ब्राइटनस बहुँजाद अच्छे हैं इसके अंदर, इन डिस्प्ले फिंगर पेंट स्केनर भी दिया गया है इसके अंदर, डिस्प्ले के अंदर ही फिंगर पेंट स्केनर है बाकि डिस्प्ले में आपको नॉर्मल 60Hz का रिफ्रेश रेट दिया गया है इसके अंदर, 90Hz का रिफ्रेश रेट नहीं मिलता पे भी मैंने कई सारी वीडियो बनाई हैं आप चैनल में जाके देख सकते हैं इसका डिजन बहुत जाद अच्छा है ब्लैक कलर से और जादा बढ़िया मिल जाता है सिल्वर कलर पिछी की तरफ चार कैमरे दिये गए हैं में कैमरा है पहला 64 मेगा पिक्सल का दूसरा आठ दो कैमरे हैं 2-2 मेगा पिक्सल के फ्रंट है इसका 16 मेगा पिक्सल का कैमरा तो इसके अंदर आपको बहुत ही जादा बैस्ट दिया गया है लेफ्ट साइट पर सिम के ट्रे मिलती है दो सिम कार्ड और एक मेमरी कार्ड तीनों चीज़ एक साथ आप इन सभी मोबाइल्स में बहुत बढ़िया मिलता है और पर्फॉमेंस भी इसके अंदर आपको बहुत जादा बढ़िया मिलती है मेरे टेकर G95 प्रॉस्टर दिया गया है तो दोस्तों लगबाग 16000 में इसके अंदर आपको सारी ही खुबिया बहुत जादा परफेक्ट दी गई है रेट के साब से इ बढ़िया है इसके अंदर आपको डिस्प्ले भी एमोलिड मिल जाती है इन डिस्प्ले फिंगरपेंट स्केनर भी है बैटरी चार्जर भी बढ़िया दिये गाए है टाइप सी केबल के साथ प्रॉस्टर भी बढ़िया है कैमेरा भी अच्छा है और डिजैन भी बहुत गई है आप इसको ले सकते हैं अगर आपका बजट 16,000 का है चलिए देखते हैं आप जो बाद के रियल्मी 8 सीरीज के मुबाइल साय पहले तो है दोस्तों यह रियल्मी 8 5G जो आपको मिलता है आप साड़े 15,000 के आसपास दोस्तों 15,500 के अंदर इसमें आपको दी गई है 4GB 64GB के इंटरनल स्टोरेज वैसे यह 500 रुपे ही सस्ता है रियल्मी 8 से बस रियल्मी 8 4G है इसका बड़ा फर्किया है दोस्तों यह आपको 5G सपोर्ट के साथ दिया गया है हाला कि इसके अंदर आपको IPS डिस्प्ले मिलती है कलर्स अगर आप देखेंगे इसकी डिस्प्ले के तो काफी बढ़िया दिये गया है एमॉलेट डिस्प्ले नहीं है फिर भी डिस्प्ले के कलर्स आपको काफी बढ़िया मिल जाते हैं लेकिन दोस्तों रियल्मी 8 की डिस्प्ले के कमपेरिजन में इसके अंदर आपको डिस्प्ले थोड़ी डाउन ही दी गई है अगर मैं आ आपको दोस्तों डिस्प्ले में 90 Hz का रिफ्रेश रेट भी दिया गया है जो आपको Realme 8 4G के अंदर नहीं मिलता बाकि इसकी कीमत 500 कम है तो इसके अंदर आपको दोस्तों ये खुब अच्छी मिलती है 90 Hz का रिफ्रेश रेट है और दूसरा 5G है ये मोबाइल डिजाइन इसके ज़्यादा बढ़िया है लुक वाइस तो डिजाइन बहुत ज़्यादा बैस्ट है काफी ज़्यादा ग्लॉसी है लाइट की रिफ्लेक्शन बहुत अच्छी लगती है बैक पैनल पे और दोस्तों इसके अंदर आपको बिशी के तरफ तीन कैमरे दिये गया है मेन कैमरा है पहला 48 मेगा पिक्सल का दो कैमरे हैं दो-दो मेगा पिक्सल के फ्रंट है 16 मेगा पिक्सल का कैमरा मुझे इसका नॉर्मल लगा लेफ्ट साइड पर SIM की ट्रे दो SIM काड़ एक मेमरी काट तीन चीज़ एक साथ लगा सकते हैं टाइप सी पोउट इसके अंदर भी आपको दि एमेज की एक दिन का बैटरी बैक आप मिल जाता है अराम से लेकिन चार्जर थोड़ा स्लो दिया गया है 18 वाट का तो अगर आपको 5G मोबैल लेना है 90 Hz के रिफ्रेश रेट चाहिए और दोस्तो इसी के साथ आपको पर्फॉर्मेंस बढ़िया चाहिए तो आप Realme 8 5G ले सकते हैं बाकि डिस्प्ले एम ओलेड नहीं दी गई कैमरा मुझे इसका नॉर्मल ही लगा रेम और स्टोरेज भी आपको नॉर्मल मिलती हैं चार्जर भी इतने जादा फास्ट नहीं दिया गया ये कुछ कमी हैं इसके अंदर अगला है दोस्तो Realme 8i जो अभी हाली में लाउंच हो गया 13000 का 13000 में इसके अंदर आपको दी गई है 4GB RAM 64GB के इंटरनल स्टोरेज अब इस मुबाइल के अंदर आपको डिस्प्ले तो मिलती है दोस्तो IPS Full HD Plus ही Realme 8 5G के तरह 4G के तरह इसके अंदर आपको AMOLED डिस्प्ले न इसके अंदर नहीं मिलता लेकिन इसके अंदर आपको दिया गया है तो यह यूज करने में सबसे जादा स्मूध लगता है क्वालिटी तो नॉर्मल है डिस्प्ले की Realme 8 5G के तरह लेकिन दोस्तो स्मूधनेस तो इसके अंदर आपको कमाल की मिलती है यह खुबी बहुत जा इसके लोग दोसर डिजाइन इसके अंदर आपको बहुत जादा ग्लॉसी दिया गया है और यह मोबाइल 4G है लाइट की रिफ्लेक्शन आप देख सकते हैं इसके बैक पेनल पर बहुत अच्छी लगती है पीछी की तरफ तीन कैमरे दिये गया है में कैमरा है पहला 50 मेगा पिक्सल का दो कैमरे हैं 2-2 मेगा पिक्सल के फ्रेंट है 16 मेगा पिक्सल का कैमरे की परफॉमेंस आपको इसके अंदर भी काफी बढ़िया मिल जाती है लेफ्ट साइड पर सिम की ट्रे और वॉल्यूम के बटन्स दिये गया है निची की तरफ टाइप सिपोर्ट मिल जाता इसके अंदर भी हेड़फोन जाक आपको इन सब भी मोबाइल इसके अंदर आपको दिया गया है राइट साइड पर पावर का बटन फिंगर पेंट स्केनर इसमें भी साइड में है उपर से देहेंगे तो प्लेन डिजाइन है बैटरी मिलती है 5000 इमेज की 18 वाट के चार्ज इसके अंदर 120 हर्ट का दूसर सकेनर आपको प्रोस्तर बहुत जादा बडिया मिल जाता है और तीसर सके अंदर घाय आपको बहुत अचह दिया गया है यह तीन खुबियों के लिए बहुत बड़िया रहेगा अगर आपको यी तीन चीज़ें चाहिए तेरह हजार में बाकि mobile है दोस्तो realme 8s 5G यह launch हुआ है तक्रीबन 17-18000 के आसपास सबसे महेंगा है इन सब में इसके इंदर आपको दी गई है 6GB RAM 128GB के internal storage तक्रीबन 18,000 इसका price है 6GB 128GB का इसके इंदर दोस्तो आपको IPSC display दी गई है 90Hz के refresh rate के साथ तो दोस्तो इसके इंदर भी आपको display की quality वैसी मिलती है जैसे realme 8 5G के इंदर है 90Hz के refresh rate के साथ आपको realme 8i में जादा बढ़िया display मिलती है इससे क्योंकि उसमें 120Hz के refresh rate तो दिया गया है कम से कम इससे जादा है realme 8 5G से भी जादा है और ये mobile भी 5G के साथ आता है design इसके इंदर आपको काफी बढ़िया मिल जाता है purple type का color इसका आपको काफी अच्छा दिया गया है आप देख सकते हैं quality भी काफी बढ़िया है hard plastic के type की तो scratches भी कम आते हैं back panel पे पीछी की तरफ तीन camera दिये गया है main camera है पहला 64 megapixel का दो camera है दो-दो megapixel के front है इसका 16 megapixel का camera की जो 200 performance है वो इसके अंदर भी आपको काफी बढ़िया दी गई है इसके लोग दोस्तो इस mobile को भी आप left side से देखेंगे sim की ट्रे मिल जाती है सभी में दो sim card एक memory card तीनों चीज़ एक साथ लगा सकते है volume के button sis में भी इस तरफ है नीची के तरफ type c port दिया गया है headphone jack सभी में है fingerprint scanner इसमें भी आपको side में मिलता है उपर से देखेंगे तो noise cancelling mic दिया गया है battery मिलती है 5000 mh की 33 watt के charger के साथ तो charger इसके साथ आपको काफी fast मिलता है realme 8 4G के साथ काफी fast है और इसके साथ इसके लग दोस्तों इसके अंदर आपको processor बहुत ज़दा बढ़िया दिया गया है मेरे attacker diamond city 810 processor है इसके अंदर performance को लेकर इसमें भी आपको दिक्कत नहीं होगी processor तो दोस्तों आपको सभी में बहुत ज़दा बढ़िया दिये गये है performance को लेकर ये बहुत ज़दा अच्छे हैं सभी mobiles अगर आपको game वगरा खेलने हैं multitasking बहुत करनी है तो इन तीनों के अंदर आपको और दोस्तों realme 8 4G के अंदर भी बिल्कुल भी problem नहीं आने वाली सभी में बहुत ज़दा बढ़िया processor है तो अगर आपको budget 18,000 तक का है आप इसको ले सकते हैं 5G और बहुत ज़दा अच्छा processor है इसके अंदर तो दोस्तों ये सारी खुब ये कम यह हैं सब के अंदर मुझे दोस्तों personally इन सब में सबसे ज़दा बढ़िया लगा realme 8 4G अगर आप 4G mobile ले सकते हैं अभी तो दोस्तों इन सब में मैं आपसे यही कहूँगा आप realme 8 4G खरीदियेगा सबसे बेस्ट ये ही है सारे features इसके अंदर आपको quality wise सबसे बेस्ट दिये गए हैं बाकी इसके बाद मुझे realme 8i बहुत अच्छा लगा ये भी 4G हैं लेकिन दोस्तों खुब ये इसके अंदर भी बहुत ज़दा बढ़िया है realme 8 5G और 8S 5G ये दोनों mobile मुझे बस इसी चीज में अच्छे लगे कि ये 5G हैं बाकी तो rate की सबसे features मुझे दोनों के अंदर नॉर्मल ही लगे सबसे ज़ादा overpriced मुझे लगा realme 8s 5G सबसे best है realme 8, फिर 8i फिर 8 5G, फिर last में 8s 5G आप बतेगा फिर भी दोस्तों वीडियो को लाइक कर दीजिए अपने दोस्तों के साथ शेर ज़रू करिएगा दोस्तों इस वीडियो को WhatsApp पर जो नया mobile लेने की सोच रहे हैं आपके दोस्त उनको शेर ज़रू करिएगा और दोस्तों चैनल को सबस्क्राइब कर लीजिए मिलता है अगली वीडियो में तब तक के लिए टेक केर बाबाई